हेलो गौईज, स्वागत है आपके हमारे नए चैनल में आज हम गेंडा का बीज से आप पौधा कैसे तयार करें इसके बारे में हम कुछ जानकारी देने वाले है बहुत अच्छा वीडियो बनने वाला है गाईजी आप इस वीडियो को बढ़ा कर मत देखिएगा इसे अंत तक देखिए तो आपको पौधा लगाने के बारे में बहुत अच्छा जानकारी आपको मिलेगा कि गेंडा फूल से आपका पौधा कैसे तयार होता है कितना लोग कमेंट कर रहा कि मैं हम गेंदा फूल का बीज से हम तयार करते हैं, हमारा बीज से तयार नहीं होता है, इसके बारे में हम आपको पूरा अंतक बताएंगे, कि गेंदा का किस बीज से आपका पौधा तयार होगा, और किस बीज से पौधा नहीं तयार होगा, इसके बारे में हम पूरा जानकारी देंगे आपको और आपको बीडियो बहुत अच्छा लगेगा आप हमारे चैनल में नए हैं तो बीडियो को कर दें लाइक के पेल आइक न को दवा दें अब हम बीडियो को start करते हैं तो यह देखे गाइज यह हमारा जो है आपका ताजा फूल का वीज है यह जो देख रहे ह काला काला हमारा ताजा अभी हम तुरत इसे फूल को तोड़े हैं तोड़कर हम आपको देखा रहे हैं कि देख सकते हैं जितना काला आपको दिख रहा है जितना मोटा बीज दिख रहा है आप देख सकते हैं हमारे वीडियो में अच्छा से देखाएं यह जो काला काला एक दम काला काला है यह जो बीज है इससे भी तयार हो सकता है आप ताजा फुल फिल डाल दे तो बीज तयार हो सकता है मने पौधा तयार हो सकता है इससे और दूसरा एकदम सुखा हुआ बीज है जो हम आपको देखाएंगे देख सकते हैं यह हमारा एदम सुखा हुआ बीज है इसमें भी हमारा आपका देखते हैं काला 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 नजर आ रहा है इसमें बीज हमारा इसको हम सुखा लिये थे देख सकते हैं इसमें हमारा बीज इससे भी आपका पौधा तयार हो सकता है आप सुखाकर इसे रख ले आप सालो साल चला सकते हैं आपका घर में कभी गेंदा फुल का कमी नहीं होगा हम तो ये तो cutting से भी बताएं थे गेंदा फुल का cutting भी बहुत अच्छा से तयार होता है पर जिसके घर में गेंदा फुल का बीजी नहीं है या पौधाई नहीं है तो आप कैसे तयार करें हम तो ये जो बीज है हम अपना घर में जो पौधा लगाए हुए है हम ना गेंदा फुल खरीद के लाएं थे हम बीज से ही तयार कियें थे गेंदा फुल का बीज से ही तयार कियें थे और ये हमारा अभी तक साल भर हो गया है और मेरा घर में गेंदा फुल का कभी कमी नहीं हुआ है तो देख सकते हैं ये काला काला जो बीज है इससे भी आप तयार कर सकते हैं कौन सा बीज आप डालेंगे जो उससे पवधा तयार नहीं होगा वो चीज भी हम आपको देखाने वाले हैं देखें ये भी है गेंदा का बीज अब आप इसमें कमी ढूंडिए कि इसमें बीज में कमी क्या है जो आपका पवधा तयार नहीं होगा हम आपको कमी बताएंगे इसमें कि पवधा तयार क्यों नहीं होगा देख सकते हैं ये भी गेंदा का ही बीज है पर इसमें एक भी काला दीख रहा है आपको एक भी काला नहीं दीख रहा है तो ये पवधा जो ये फूल है यह अभी कच्चा है इसमें आपका बीज तयार नहीं हुआ है देख सकते हैं कहीं भी काला नेजर नहीं आ रहा है तो कुछ लोग ऐसा छिड़काव करने से आपका पौधा कभी तयार नहीं होगा इसमें देख सकते हैं इसमें कुछ काला भी है देख सकते हलका हलका जो काला पर नजर आ रहा है इससे भी बीज आपका पौधा तयार नहीं होगा क्योंकि इसमें बीज में दम नहीं है और ये खुद भी तयार नहीं हुआ तो पौधा कहाँ तयार होगा अब देख सकते हैं ये हमारा जो है ये ताजा फूल का है हम ताजा फूल को भी छीटे हैं पर इसका बीज जो होता है दमदार होता है मोटा होता है आप इसे भी छीट दे क्योंकि हम जब भगवान को चलाते हैं चलाने के बाद जब हम फूल को उतारते हैं तो हम कितना बर हम कि फूल को ऐसी छिट दिये हैं, ताजा फूल को छिट दिये हैं, उससे भी पौधा तयार हो जाता है, बसरते आपका जो ये बीज जो है, इस तरह बीज रहेगा, तो पौधा आपका कभी तयार नहीं होगा, इसे हम आपको लगा कर भी बताएंगे, कि पौधा कैसे लगाना कितना दूरी पे लगाना चाहिए, और किस चीज पे लगाना चाहिए, ताकि आप दूसरा आप गमला में कनवर्ट कर दें, और कितना दीन में तयार होता है, इसके बारे में भी हम जानकारी देंगे, तो देख सकते हैं, ये जो हमारा कंटेरनर है, ये हमारा मिठाय का कर चुके हैं, आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं, नीचे भी किये हैं, और यहां भी किये हैं, ताकि इसमें मेरा पानी जो है, कहीं भी रूके ना, हर जगा हम छेदा किये हैं, ताकि हम पानी डाले, तो बहुत आसानी से ये पानी निकल जाए, ऐसे भी पानी ये जो बालू में पानी को सोख लेता है और कुछ दिन तक रहता है इसलिए कोई भी पौधा आप भी से ग्रो कर रहे हैं तो केवल बालू में करें ताकि बहुत अच्छा और आसानी से पौधा ग्रो हो जाता है ताकि आप जब पौधा तैयार हो जाए तब आप दुसरा मट्ती में क बन भट कर सकते हैं तो हम आपको बालू में केवल उगा के देखाना चाहते हैं कि गेंदा फूल बहुत आसानी से उगजाता है तो आपका जो सूखा हुआ बीज है कि सूखा हुआ बीज को छिड़का कुछ इस तरह करना है आपको कुछ इस तरह करना है ना इसका ओपर आपको मट्टी डालना है के बल पानी डाले वह अपने आप दब जाएगा अब यह ताजा फूल है ताजा फूल भी आप हलका हलका ऐसे छिड़ दें ताजा फूल भी आप शिर्ट सकते हैं देख सकते हैं ताजा फूल को शिर्ट दिये हैं यह आपका तीन दिन के अंदर में पवधा आपका बाहरा जाएगा और यह महिना दिन के अंदर आपका पवधा कुछ इतना बड़ा-बड़ा हो जाएगा आप इस जब पवधा आपका एक बिता का हो जाएगा तो आप इसे कटिंग करना न भूलें कटिंग करेंगे तभी इसमें बहुत अधिक फूल मिलेगा तो फिलाल इसे जब आपका पॉधा थोड़ा बड़ा हो जाए तो आप दूसरे गमले में सब को करें इजिग कर दें और अच्छा से इसे देक्षाल करें यह आपका वी से हैं आप कर्टिंग होला में उतना दिकत नहीं होता है जितना बीज वाला में से मतलब क्या इसका कियर करना पड़ता है बहुत ऐसा कियर है कि आप इसे जब भी मतलब 2 लगां आपको चैनल में जाके बहुत कुछ कए लुका कीश्चाएं कि अलग यदि प्लीन व्मिल देत। और यह पौधा बहुत आसानी से गुरो हो जाता है बीज से भी होता है और कटिंग से भी होता है यह हम आपको कटिंग वाला मेरा आप चैनल में जाके देखें हम कटिंग वाला बताएं आपको कटिंग वाला भी बहुत आसानी से लगता है पर बीज वाला में होता है कि बहु क्योंकि इस पोधा नहीं होगा तो आपको हमारा वीडियो कैसा लगा लाइक करें सब्सक्राइब करें धन्यवाद